श्रीधाम व्रिंदावन की सुप्रसिद्ध मिथिला कुंज आश्रम में श्रीमत भागवत जी के मंदिर का भव्य शिलान्यास समारो आयोजित किया गया। जिसमें श्री धाम व्रिंदावन की प्रमुक श्री महंत महामंदलेश्वर एवं संतों ने अपने करकमलों से मंदर का शिलान्यास किया। डॉक्तर कन्हेयालाल ज्हा एवं आचार्या रामदत बाजबाई के आचार्यत्व में पूजन अर्चन का कार्यक्रम किया गया। कार्यक्रम की जानकारी देते हुए द्वाराचार्या जगतकुरू निम्बाकाचर्यो श्री मुकुंद देवाचार्यो पिठादीश्वर श्री राधेश्याम शरन देवाचार्या जी महाराज ने बताया कि यह श्रीमत भागवत जी का मंदर विश्व का पहला ऐसा मंदर ह जिसमें भागवत जी के 18,000 श्लोक शिलालिक पर लिखे जाएंगे। मंदर के अंदर चारो तरफ इन शिलालिकों को विराजमान किया जाएगा। दर्शन करने वाले भक्तों को इन शिलालेकों के दर्शन मात्र से ही भागवत जी के श्रवन का पूर्ण पल प्राप्त होगा। पहलवान आदी उपस्थित रहे। बिश्व में लाकों हैं। स्रीधाम ब्रंदावन में ही कर पाएंगे। वैसे तो स्रीमत भागवत महापुरान के मंदिल घर घर में हैं। भागवत जी के पूजन घर घर में होता है। और भागवत कताकार और भागवत पाठ करने वाले घर घर है। फिर भी हमारे सनातन धर्म संस्कृति में मठ और मंदिल को बना कर जो आज नया उवापिधी वो भागवत क्या है। भागवत साक्षा स्रीकृष्ण के सरूप है। और स्वेम स्रीमत भागवत महापुरान में महात्में ही कहा गया है कि जिस समय भक्ति देवी अपने ग्यान और वेराग दोनों पुत्रों को लेकर उपस्थित हुए भागवत पंडाल में जहां शनकादिक देवरसी नारज जी को भागवत कता मिर्द का रसा स्वादन करा और है